Hello everyone, welcome to Smile for All So guys, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हम लोग कही सरे ऐसे वीडियो से जो की cover करते हैं जिसके अंदर हम लोग कही सरे education system के बारे में बात करते हैं जैसे कि मैंने आपको कही सरे इंडिया के top schools के बारे में बताया था आज हम इस वीडियो के अंदर Japanese education system के बारे में बात करेंगे जैसा कि आप सभी को मालूम है Japanese लोग पुरी दुनिया में अपनी calmness के लिए अपनी hard work के लिए अपनी longevity के लिए अपनी tradition, culture को preserve रखे आगे बढ़ने के लिए science and tech के लिए बहुत ही famous माने जाते हैं उनकी geographical location जहाँ पे volcanic eruptions बहुत होते हैं, earthquake बहुत आते हैं उसके बाद में भी वो अपनी country को इतने आगे रखे हुए हैं, country के अंदर development बहुत fast होते हैं तो इसके पीछे एक बहुत बढ़ा credit है जो कि Japanese लोग अपनी school education को देते हैं तो ये कौन सी school education है कैसी माँ पे school education होती है उनको क्या सिखाया जाता है जिससे वो इस तरीके से build होते हैं कि आगने आले time पे वो अपने hard work के साथ में country के progress में बहुत जादा बड़ा role play करते हैं तो इन सब चीजों के बारे में आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग जानने वाले हैं सबसे पहले अगर आप कोई भी अगर आप मेंसे job करता है तो आप एक happiness subscription लेकर एक बच्ची के education sponsor कर सकते हैं with the help of the smile for all आपको website के ओपर सारे बच्चे list में दिखेंगे आप एक बच्चे को adopt कर सकते हैं आपको उसकी receipt जो fee की है साथ में उसकी progress report, मतली attendance ये सब आपको मिलती रहेगी तो चलिए शुरुवात करते हैं सबसे पहले देखिए Japanese education system की जो शुरुवात होती है वो 1868 से होती है क्योंकि 1868 से लेकर 1912 के बीच में एक Meiji period जो हुआ करता था Japan में Meiji जो है वो एक emperor थे Japan के 122 emperor थे और एक तरीके से first monarch के जो की Japan के माने चाते है उससे पहले 1868 से पहले जो वहाँ पे time period था उसमें shogunate political system था जो की पूरी तरीके से collapse हो गया था और उस time तक Japan में कुछ भी नहीं था ना बहुत ही ज़ादा पीछे था लेकिन 1868 से लेकर 1912 यह जो 50 साल का period था इसके अंदर political, economical, educational बहुत सार ऐसे reform आये और Japan all of a sudden 50 साल के बाद में दुनिया की एक तरीके से workforce, industrial power है जो की बन गया ठीक है उसके अंदर एक और बहुत बड़ा factor जो है वो Japan के culture का भी है और साथ मोन के education का भी है देखे क्या हुआ था कि जब Japan के अंदर education system मेजी period के time पर start हुआ तो उन्होंने ये बाद समझ ली थी कि इनको western education के उपर जो है वो focus करना चाहिए क्योंकि western countries already काफी आगे चल रहे थी इन चीजों के लेकर तो उन्होंने western education तो अपने country के अंदर बात करूँ तो जैपैन में वैसे starting के अंदर 1945 तक somewhere जो उनका education system था वो science and tech के उपर तो ये लोग काफी काम कर रहे थे लेकिन उन्होंने बहुत ज़ादा hyper nationalism देश की unity को लेकर और बहुत ज़ादा hyper nationalism के उपर अपने बच्चों को जो है वो mold कर रहा था education system को mold कर रहा था लेकिन जब second world war के अंदर जैपैन के defeat हुई तो उसके बाद मैं Americans काफी सारे जैपैन के अंदर आए और in fact ऐसे कई सारे educators थे अमेरिका के जिन्होंने काफी time तक जैपैन के अंदर रहकर post war education report बनाई वहां के education system को change करने को लेकर काम किया ताकि demography जो democracy के ओपर और जो different different demography में जो divided था जैपैन उन सब के अंदर same educational values जो की दे सके इसके ओपर उन्होंने काफी काम किया in fact American education system अमेरिका के अंदर काफी flourish भी हुआ 1945 से लेकर आगे तक चला लेकिन जैपैन ने बाद में जब अपने एक permanent education ministry बनाई तो उन्होंने American education system के साथ में कुछ चीज़े और add-on करी जैसे कि जैपैन के हर एक बच्चा अगर आज की टाइम पे भी अगर आप देखोगे तो वाह का जो art है जो calligraphy है, kanji जिसको कहते है हना जो art और tradition जो काफी सिखाता है painting करने के जो तरीके है जो art है, वो बहुत बच्चें जो कि आज भी महाँ पे सीखते हैं बहुत सारे बच्चें जो कि आज भी school के बाद में इन चीज़ों को महाँ पे cover करते हैं तो उन्होंने अपने culture traditional values को जो है वो काफी parallel ही अपने science and tech के साथ में लेके वी चले और उसके बाद में दीरे-दीरे करते करते हैं इन्होंने शुरुवात के अंदर जो है वो अगर मैं बात करूं 18-86 तक की तो उस तरीफ 4 साल की education compulsory करी थी लेकिन 1918 आते-आते इन्होंने 9 साल तक की education कमपल सरी करी उसके बाद में इन्होंने education को free कर दिया सबी के लिए और उसके बाद में 12 तक की education आज 99.99% है जो की बच्चे वाँ पे लेते हैं जैसे कि हमारे याँ पर इस system होता है 10 प्लस 2 प्लस 3 10 साल की school education, 2 साल की higher education school की 3 साल का graduation वैसे जैपन के अंदर 6 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 चलता है तो इस system को उन्होंने वाँ पे जब implement किया तो लास्ट के साथ साल के अंदर वाँ पे जदा फोर्स नहीं किया जाता बच्चो को तो शुरुआत के जो years होते हैं उसमें पढ़ाई को इतना इंट्रस्टिंग मनाया जाता है कि वहाँ पे attendance का जो परसंटेज होता है वो 99.99% देखने को मिलता है जो बच्चो की drop out है वो 1% के आसपास अगर आप अमेरिका में भी देखेंगे तो school education में drop out आपको 3-4% देखने को मिलेगा लेकिन Japan के अंदर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है तो वहाँ पे अगर आप drop out देखेंगे तो 1-5% का drop out है जो की देखने को मिलता है इसके अलाबा स्कूल के अंदर अगर मैं बात कर तो उन्हें एक बहुत अच्छी चीज़ें करी है कि school के बाद में उन्हें कई सारे workshop के अंदर बच्चों को involve कर आवा है जो कि कई सारे बच्चे science के अंदर, gaming के अंदर, sports के अंदर, culture, music, theatres इनके अंदर participation रहता है तो उससे उनकी पढ़ाई के साथ में उनकी जो उनका interest है वो साथ में वो build करने के ओपर काम करता है इसके अलवा अगर मैं Japan के education system के बारे में बात करता है और भी बहुत सारे interesting facts है जिनके बारे मैं लोग discuss कर सकते हैं जैसे कि अगर मैं first fact के बारे में बात करूँ जैपैन के education system के अंदर आपको कोई भी school के अंदर कोई भी जो है आपको peon या फिर ऐसे कोई भी person नहीं मिलेंगे जो की वहाँ पे उनका school का जो cleaning करते हो जैपैन की cleaning system के school के अंदर वहां के जो बच्चे हैं उनी को ही involve किया जाता है ताकि वो लोग यह सीख सकेंगे कैसे हमें responsibility निभानिये कैसे community को clean रखना है कैसे school के अंदर आपस में मिलकर campus को clean रखना है तो किसी भी school के अंदर कोई भी cleaning department उनका नहीं होता है बच्चे ही है जो कि school के अंदर पूरी cleaning का काम है जो की करते हैं second important बात जैपन के जो school से उनके अंदर majorly self-defense की training है जो की दी जाती है majorly अगर आप school के अंदर देखेंगे तो यह माना जाता है कि कभी भी ज़रूत पड़ेगी तो बच्चों को self-defense आना चीए और in fact एक सुशू माता करके एक और एक weapon यह जो की school के अंदर रखा जाता है जिसको जरूरत पड़ने पर टीचर से है जो बच्चे हैं जो की काम में ले सकते हैं तीसरा interesting fact है कि हर एक बच्चे को जो school के अंदर meal होता है वो उनका similar होता है जैपैन के school वालों ने ही जो है वो क्या कर रखा है हर एक अपना जो meal है वो एक पूरा set of procedure है जो की बना रखा है कि यही meal है जो की बच्चा लेके आएगा तो उससे क्या होता है कि uniformity देखने को मिलती है और हर बच्चा जो है अपनी diet के ओपर focus करता है कोई भी waste या कोई भी गलत food fast food यह सब नहीं खाता है और एक proper meal plan है जो की बच्चों के लिए दिया जाता है एक और interesting बात कि जैपैन के education system में 99% बच्चे कभी भी school के अंदर जो है वो late नहीं आता है उनका जो timing है जो punctuality उसके उपर school majorly focus करता है और 91% बच्चे इस चीज़ से जादा खुश भी है जब एक happiness के उपर बात करी गई कि system से जो है वो discipline जो punctuality वाला है इससे कितने help मिलते है तो 91% बच्चों ने बोला कि इससे हमें आगे life के अंदर बहुत help मिलती है तो एक ऐसा system मिल किया गया जिसमें लोग time पे जाते हैं अगर कोई गलती से late भी हो जाया तो बाद में after school जो है उस बच्चे को उतनी ही देर रोका जाता है और teacher जो चीज मिस हो चुकी है वो पढ़ाते हैं ठीक है उसके बाद में बात करें जो जो भी holidays आते हैं वहाँ पे जापैन में जो schools हैं वहाँ पे vocational trainings होती है हमारे यहाँ पर भी होती है अगर आप देखोगे तो summer camp से जो कि लगाए जाते हैं तो इस तरह के से जापैन के अंदर भी summer camp से जो की देखने को मिलते हैं इसके अलावा शुरुआत के 10 साल तक जापैन के अंदर कोई भी exam नहीं ह होते हैं इन फैक्ट जब बच्चा स्कूल के अंदर जाता है तो वहाँ पर सबसे जादा जो initial years में जो practice करवाई जाते हैं बच्चे को values की करवाई जाते हैं कैसे आपको बढ़ो का respect करना है कैसे आपको campus को clean रखना है कैसे आपको behave करना है कैसे आपको contribution लोगों की help करनी है तो जो basic fundamentals है उनके उपर काफी focus करया जाता है एंगर management के उपर, speaking के उपर, public speaking के उपर तो शुरुवात के 10 सालों के अंदर इन चीजों के उपर जादा focus कर जाता है और कोई भी exam नहीं होता है In fact, Japan के culture के अंदर किसी बच्चे को fail करने का culture ही नहीं है तो अगर वो चाहे तो 12 तक without fail हुए भी आगे बढ़ सकता है लेकिन yes, 12 के बाद में जब उनको आगे colleges के लिए, universities के लिए apply करना पड़ता है तब उनको बहुत tough competition देखने को मिलता है क्योंकि वहाँ पर फिर marks है जो क matter करता है तो इसलिए school education के बाद में जो college के बीच में जो time होता है उसको आप examination hell कहा जाता है क्योंकि उसके बाद में बहुत competition जैसे कि हमारे आप IITs और aims के लिए देखने को मिलता है उसी तरह के Japan में भी देखने को मिलता है लेकिन एक उनके life का सबसे जो अच्छा moment होता है college का moment है जो कि वो बताता है क्योंकि college के अंदर बहुत जादा independence freedom liberty जो है बच्चों को मिलती है तो उनका life का सबसे best period माना जाता है before work तो एक तरीके से lesser time before work के तौर पर वो अपने college को वहाँ पर देखते हैं जहां पर वो सीखते भी है और साथ में free time में को काफी मिलता है एक और important facts है जो कि है वहाँ पर जैपैन की mathematics को लेकर जैपैन के अंदर maximum कोशिश करी जाती है कि बच्चे को mathematics से लेकर बाकी जो subject है वो experimental learning के थुरू समझाय जाए जाए ओके बहुत सारे experiments होते हैं बहुत सारे ऐसे games बनाए जाते हैं जिससे कोशिच की जाती है कि बच्चा जल् longer time तक जो है वहाँ पर उसकी education वो काम आ सके okay तो in fact ऐसा माना जाता है कि per week जैपैन में mathematics के ओपर एक बच्चा 235 minutes है जो कि spend करता है regular math class on and average है जो की देखने को मिलती है और इसी वज़े से जैपैन पुरी दुनिया में scientific literacy के अंदर second number के उपर है जो कि माना जाता है तो यह था दोस्तो एक जैपैन के education system के उपर एक small video जो कि उमीद करता हूँ कि आपको काफी चीज़ा है जो कि पता चली होगी और आप इस video को शेयर जालू करिएगा ताकि जादा दा लोगों को जापैन के education system के बारे में पता चल सके और हम लोग कोशिश करें तो इसको इं क्लूट करके आगे बढ़ा सकते हैं आज के लिए थैंक्यों व्रिवन गुडबाई और आव नाइस टेंग